सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात कर रहे हैं एक क्वेश्चन के ऊपर जो कि आप ही में से किसी एक स्टूडेंट ने पूछा है। ये क्वेश्चन इस तरीके से है कि जो earthen पॉट्स होते हैं, यानी कि जो मटके होते हैं, उनके अंदर पानी भर के रखा जाता है summer days के अंदर, तो उनके अंदर जो पानी है वो ठंडा कैसे रहता है? क्योंकि अगर हम लोग बात करें बेसिक थर्मोडायनेमिक्स की, जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की, तो क्या होता है कि जो सिस्टम होता है वो अपने आसपास की सराउंडिंग के हिसाब से बिहेव करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई कमरा है जो कि गर्म है और मैं बाहर से आता हूँ और इस कमरे में आके बैठ जाता हूँ, मेरा टेम्परेचर कम है, कमरे का टेम्परेचर ज़्यादा है। थोड़ी देर में क्या होगा कि कमरे की जो हीट होगी वो मेरे अंदर ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगी, जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के हिसाब से। क्यों? कि जो हाई टेम्परेचर है वो लो टेम्परेचर की तरफ जाता है, ठीक है। और क्या होगा कि थोड़ी देर के बाद मुझे गर्मी लगना शुरू हो जाएगी और मेरा टेम्परेचर भी हाई हो जाएगा। तो इस हिसाब से तो जब हम लोग मटकों में पानी भरते हैं तो उसका पानी भी गर्म होना चाहिए, ठंडा किस तरीके से हो जाता है? तो क्या ये मटके थर्मोडायनेमिक्स के जीरोथ लॉ को तोड़ रहे हैं? तो देखिए ऐसा नहीं है, इसके पीछे एक और थर्मोडायनेमिकल प्रोसेस है जिसको हम लोग कहते हैं इवेपोरेशन। तो अब सवाल ये है कि ये इवेपोरेशन क्या होता है? तो देखिए बहुत CONCEPTUAL प्रोसेस है ये। देखिए ये जो हमारे लिक्विड होते हैं इनके अंदर इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस होते हैं, यानी कि इनके मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस से बंधे हुए होते हैं। ये इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस सॉलिड के मुकाबले कमज़ोर होते हैं और गैसेस के मुकाबले पावरफुल होते हैं, ठीक है। इसकी वजह से लिक्विड जो है वो बह सकते हैं, इसके अंदर विस्कोसिटी की जो है करेक्टरिस्टिक आ जाती है। अब होगा क्या कि इन मॉलिक्यूल्स को जब आप लोग हीट दोगे तो हीट का मतलब क्या होता है, हीट एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। तो वो एनर्जी जैसे इनको मिलेगी तो इनकी मॉलिक्यूल्स की मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी बढ़ने का मतलब क्या होगा, जैसे एनर्जी इनकी ज़्यादा हुई इनका मोशन तेज हो जाएगा, मतलब ये एक दूसरे से जाके कोलाइड करना शुरू कर देंगे, इनके कॉलिजन्स बढ़ते जाएँगे। अब कॉलिजन्स इतने ज़्यादा होंगे कि ये अपनी एनर्जी दूसरे मॉलिक्यूल्स को देते रहेंगे, ठीक है। और जब ये एनर्जी इनके इंट्रामोलिकुलर फोर्स से ज़्यादा हो जाएगी, जिस मॉलिक्यूल की मान लो कि एनर्जी बहुत ज़्यादा हो गई, इंट्रामोलिकुलर फोर्स से भी ज़्यादा हो गई, तो वो जो मॉलिक्यूल है वो फ्री हो जाएगा और गैस बन के वेपर बन के उड़ जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारी वेपर बनती है क्योंकि उसका टेम्परेचर बढ़ गया और वो वेपर बन के उड़ गया, जो आपकी स्टेट है वो चेंज हो गई। तो चलो यहाँ पर ये इवेपोरेशन की जो प्रोसेस है ये तो समझ में आ गई, लेकिन इसका मटके के अंदर क्या काम? तो देखिए ये चीज़ मटके के अंदर भी होती है, कैसे होती है समझते हैं। जैसे अगर आपके पास एक मटका है और उसके अंदर अभी अभी आपने थोड़ा सा पानी भरा है, ठीक है, तो अभी पानी भरा है तो इस वक्त तो इसका टेम्परेचर थोड़ा सा अप होगा, यानी कि हाई होगा। तो टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा है तो इस वक्त इसके मॉलिक्यूल्स के पास मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है।
तो क्या होगा कि जब मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है तो मॉलिक्यूल्स इधर से उधर मोशन करेंगे और जा जाके कॉलिजन करेंगे दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ। तो जब मॉलिक्यूल्स के साथ एक कॉलिजन होगा तो ये अपनी मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी ट्रांसफ़र करेंगे एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल्स तक, ठीक है। तो होगा क्या कि कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स होंगे जो कि सरफेस के पास होंगे, मटके की सरफेस के पास होंगे, अंदर वाली सरफेस, उनकी एनर्जी सबसे ज़्यादा हाई हो जाएगी, मतलब ये सभी मॉलिक्यूल से एनर्जी ले लेंगे। अब ये एनर्जी इतनी ज़्यादा हाई हो चुकी है कि ये पानी के इंट्रामोलिकुलर फोर्स के अट्रैक्शन को क्रॉस करने लायक बन चुकी है। तो यानी कि अब ये जो मॉलिक्यूल्स हैं ये वेपर बनने के लिए तैयार हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि ये वेपर बनने के लिए तैयार तो हैं, लेकिन ये निकलेंगे कहाँ से भाई, ये वेपर बन के उड़ेंगे कैसे? तो सिंपल है, ये जो मिट्टी के मटके होते हैं इनकी जो सरफेस होती है इस पर छोटे-छोटे पॉर्स बने हुए होते हैं। पॉर्स का मतलब है छोटे-छोटे छेद। अब ये छेद इतने छोटे होते हैं कि इनको नेकेड आई से तो देख ही नहीं सकते आप, सीधे-सीधे आई से तो देख ही नहीं सकते आप, आपको माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ेगी। तो होगा क्या है कि ये हाई एनर्जी के जो मॉलिक्यूल्स हैं इन्हीं छेदों की मदद से बाहर निकलेंगे, ठीक है, मतलब अंदर की सारी काइनेटिक एनर्जी लेकर के ये बाहर निकलें, बाहर की हीट इन्हें जैसे मिलेगी ये वेपर बन के उड़ जाएंगे। लेकिन इसी बीच क्या हुआ कि अंदर वाले मॉलिक्यूल्स की एनर्जी कम हो गई, मतलब वो कूल हो गए। भाई काइनेटिक एनर्जी कम होने का मतलब जो टेम्परेचर है वो लो हो गया। भाई यही तो होता है कि जब मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से टकराते हैं, काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है तभी टेम्परेचर बढ़ता है। तो अंदर वालों की काइनेटिक एनर्जी कम हो गई तो इसका मतलब पानी कूल हो गया। अब अगर आपने मटके को 24 घंटे के लिए भर के रखा है तो ये प्रोसेस लगातार होती रहेगी मॉलिक्यूल्स के साथ और आपका पानी लगातार अंदर वाला ठंडा होता जाएगा, होता जाएगा। और यही कारण है कि ये जो मटके होते हैं, earthen पॉट्स होते हैं, ये summer days के अंदर अंदर वाले पानी को कूल रख लेते हैं। तो ये एक चीज़ हो जाती है। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है इसके अंदर, वो है बाहर वाले हीट का क्या होता है। मतलब आपने इसको बाहर भी तो रखा हुआ है, बाहर बाहर भी तो हीट होगी सराउंडिंग के अंदर, उस हीट का क्या? तो देखिए वो हीट भी इसको लगातार अफेक्ट करती रहती है। इसलिए हम लोग कहते हैं कि मटके को हमेशा एक ऐसी जगह पे रखना चाहिए जिससे हीट इसको कम से कम अफेक्ट कर पाए, वो ज़्यादा अच्छा होगा। नहीं तो क्या होता है कि ये जो एवेपोरेशन की जो प्रोसेस हो रही है ये इसको अफेक्ट करती है। अगर एवेपोरेशन कम हुआ तो अंदर का पानी कम ठंडा होता है। इसलिए हम लोग देखते हैं कि कुछ समय के बाद क्या होता है कि जो मटके होते हैं वो पानी को ज़्यादा अच्छी तरीके से ठंडा नहीं कर पाते। सो इन मटकों का यानी कि earthen पॉट्स का भी अपना मेंटेनेंस होता है। तो आप लोग अगली बार से ध्यान रखें कि आप, आपका जो मटका है वो सही पोजीशन पे पड़ा हो। सो I hope आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई सवाल आता है, कोई क्वेरी आती है या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला ही है। और अगर आपको ऐसे और भी सवाल आते हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next.